Hello students, welcome to online class. आज हम करेंगे हिंदी ग्रामर के चैप्टर फर्स्ट का कॉपी वर्क। ओके, तो देखिए कॉपी वर्क में आज हमें कॉपी वर्क का काम करेंगे आज हम, ठीक है। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको ये चैप्टर समझा चुकी हूँ। चैप्टर फर्स्ट में आपको समझा चुकी हूँ कि इसके अंदर है क्या, ठीक है, और इसके बुक वर्क भी फिल करा चुकी हूँ। तो जिन बच्चों ने सबसे पहले वाली वीडियो ना देखी हो इससे, वो पहले वाली वीडियो देखेंगे। ओके, और इस वाली वीडियो से अपनी कॉपी वर्क और कॉपी वर्क करेंगे। ओके, जैसे कि देखिए जो बुक वर्क है ये मैं पहले से पहले वाली वीडियो में आपको करवा चुकी हूँ, और जिन बच्चों ने नहीं किया हो वो इससे पहले वाली वीडियो को देखें और बुक वर्क इसका फिल करें और चैप्टर को ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। ओके, फिर भी बता देती हूँ एक बारी हमने इस चैप्टर में पढ़ा क्या था। ये हमने पढ़ा था इसमें भाषा और लिपि के बारे में कि भाषा किसे कहते हैं, ठीक है। तो किसे कहते हैं हम भाषा? ध्वनियों के व्यवस्थित सार्थक समूह को भाषा कहते हैं, जिससे भावों या विचारों का आदान प्रदान होता है। ओके, और ये एक और नेक्स्ट टॉपिक पढ़ा था कि भाषा के कितने रूप होते हैं। तो भाषा के कितने रूप होते हैं हमारे? दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित, ठीक है। मौखिक कौन सी होती है? जो हम मुंह से बोलकर प्रकट करते हैं, इसे हम मौखिक भाषा कहते हैं। और लिखित भाषा कौन सी होती है? जो हम लिखकर प्रकट करते हैं, ये कौन सी होती है हमारी लिखित भाषा। ओके, तो जिन बच्चों ने पहले वाली वीडियो नहीं देखी हो वो पहले वाली वीडियो देखें और इस चैप्टर को ध्यान से समझेंगे। ओके, अब हम करेंगे इसमें आज इसके कॉपी वर्क। ओके, तो सबसे पहले क्या करेंगे सभी, सबसे पहले आप सभी क्या करेंगे, डेट डालेंगे twenty nine six two thousand twenty one. Okay, फिर क्लास मेंशन करेंगे, फिर अपने यहाँ पर क्या करेंगे, चैप्टर फर्स्ट भाषा और लिपि। ओके, हेडिंग डालेंगे चैप्टर फर्स्ट भाषा और लिपि। फिर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, भाषा किसे कहते हैं? क्या है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, भाषा किसे कहते हैं? ओके, इसका उत्तर है हमारा ध्वनियों के व्यवस्थित सार्थक समूह को भाषा कहते हैं, जिससे भावों या विचारों का आदान प्रदान होता है। तो भाषा क्या है? भाषा एक क्या है? ध्वनियों की ध्वनियों के व्यवस्थित सार्थक समूह को हम भाषा कहते हैं, ठीक है। जिसके क्या, जिसके द्वारा क्या होता है, हमारे जो भाव है, हमारे जो विचार है, उसका आदान प्रदान होता है। आदान प्रदान का मतलब जैसे कि मैं आपको ये बात, ये मैं क्या है, मैं ये बोलकर आपको समझा रही हूँ, अपने मैं कैसे बता रही हूँ कि आपको इस चैप्टर में है क्या, ठीक है। अगर इस चीज़ का आप मेरे को आदान प्रदान, जैसे मैंने आपको समझाया, आपको कोई क्वेश्चन समझ नहीं आया, आपने मेरे से पूछा, ठीक है, तो ये क्या हो जाता है, एक हमारा भाषा हो जाता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा प्रश्न नंबर टू। प्रश्न नंबर टू क्या है हमारा? भाषा के कितने रूप होते हैं, इसकी भी परिभाषा दीजिए। ओके, हमें ये बताना है कि भाषा के कितने रूप होते हैं और इसकी भी परिभाषा देनी है हमें, पूरी फुल फॉर्म लिखनी है। ओके, तो उत्तर नंबर, उत्तर है इसका, भाषा के दो रूप होते हैं, ठीक है, पहला मौखिक और दूसरा लिखित। ओके, मौखिक भाषा किसे कहते हैं हम? तो देखिए अब हम नीचे पढ़ते हैं कि मौखिक भाषा किसे कहते हैं। जैसे कि फर्स्ट है, देखिए हमारा मौखिक मौखिक भाषा किसे हम कहते हैं? जब हम बोलकर अपने बातों को दूसरों के सामने प्रकट करते हैं उसे मौखिक भाषा कहते हैं। मौखिक भाषा किसे कहते हैं? जब हम अपनी बातों को क्या है बोलकर दू, किसी दूसरों के सामने प्रकट करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? मौखिक भाषा कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं क्या कह अभी क्या कर रही हूँ, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, तो किसके द्वारा पढ़ा रही हूँ? मैं मुंह के द्वारा बोलकर आपको समझा रही हूँ, तो ये क्या हो जाएगी? एक मौखिक भाषा कहलाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा सेकंड लिखित। लिखित भाषा किसे कहते हैं बताइए अब। जैसे कि नेक्स्ट है हमारा, जब हम लिखकर अपने बातों को दूसरों के सामने प्रकट करते हैं और पढ़कर ग्रहण करते हैं उसे लिखित भाषा कहते हैं। ठीक है, जैसे कि अब मैंने अपनी बातों को लिखकर प्रकट करी, लिखकर किसी को समझाया, ठीक है, मैंने लिखा और जो सामने वाला है उसने क्या किया, उसको देखा और उसको पढ़ा, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं हम? लिखित भाषा कहते हैं। उसने जो पढ़कर ग्रहण किया वो क्या हो जाएगा हमारा एक लिखित भाषा। ओके, जैसे कि देखिए मैंने आपको यहाँ पर क्वेश्चन आंसर लिख कर दिया है। आप क्या कह, आप क्या करेंगे जब इसको पढ़ेंगे तो ये क्या हो जाएगी, मैंने अपनी बातों को आपको लिख कर बताया और आप इसे पढ़कर आप ग्रहण कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगी, एक हमारी लिखित भाषा हो जाएगी। ओके, इसी को हम क्या कहते हैं, लिखित भाषा। नेक्स्ट है जैसे कि अब हमारा question number three. Question number three क्या है हमारा, लिपि किसे कहते हैं? तो बताइए लिपि किसे कहते हैं। तो इसका उत्तर क्या होगा हमारा, ध्वनियों के लिए निश्चित रेखा चिन्हों को लिपि कहते हैं। लिपि किसे कहते हैं हम? ध्वनियों के लिए जो हमारा निश्चित रेखा चिन्ह का होता है उसी को हम क्या कहते हैं, लिपि कहते हैं। ओके ओके, तो समझ आया कि हम लिपि भाषा किसे कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number four. Question number four क्या है, देखिए पढ़ते हैं आप। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, व्याकरण की आवश्यकता क्यों पड़ती है? व्याकरण क्या होता है पहले तो ये बताइए। जो आज जिसे आप हिंदी ग्रामर कहते हैं इसी को क्या कहते हैं हम, व्याकरण, ठीक है। तो हमें व्याकरण की आवश्यकता किस लिए पड़ती है? जैसा कि मैंने इसे पहले चैप्टर में भी बताया था आपको कि व्याकरण की व्याकरण की आवश्यकता हमें क्यों पड़ती है। आइए तब इसका हम आंसर रीड आउट करते हैं। तो देखिए फर्स्ट है हमारा, भाषा में कोई गड़बड़ी या मन मानापन ना हो सके, इसके लिए कुछ नियम बना लिए गए, ठीक है, जिससे भाषा व्यवस्थित रहे। क्या है, जैसे कि फॉर एग्जांपल में अगर व्याकरण नहीं होता तो जैसे कि एक लड़ गर्ल्स है और एक बॉयज़ है, मतलब एक लड़की है और एक लड़का है। अगर लड़की ने बोला मैं खाना खाने जा रहा हूँ, ये बात लड़की ने बोली है, ठीक है, तो अगर व्याकरण नहीं होगी हमारी तो इस बात को कोई गलत नहीं ठहरा सकता कि ये भाषा हमारी गलत है, ठीक है। इसीलिए हमारी व्याकरण आवश्यकता है कि ताकि इसको क्या है, नियमानुसार व्यवस्थित रूप से रखा जा सके। ओके, इसलिए हमें व्याकरण की आवश्यकता पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, भाषाओं की लिपियों के नाम लिखिए, ठीक है। तो क्या लिखना है हमें, भाषाओं की लिपियों के नाम लिखने हैं। ओके, तो फर्स्ट देखिए उत्तर है, अंग्रेजी का क्या है हमारी बताइए, अंग्रेजी की लिपि क्या है बताइए, रोमन। अंग्रेजी का क्या है हमारा, रोमन। ओके, फ्रेंच का क्या है, लैटिन। फ्रेंच का क्या है हमारा, लैटिन। ओके, एंड थर्ड का क्या है, उर्दू का क्या है हमारा बताइए, अरबी। उर्दू का क्या है हमारा, अरबी। नेक्स्ट है फोर्थ, मराठी। मराठी का क्या होगा हमारा, देवनागरी। क्या होगा मराठी का, देवनागरी। ओके, जैसा कि अब देखिए, हाँ चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं हम। जैसे कि देखिए यहाँ पर हमने किया, हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है, क्वेश्चन नंबर सिक्स हो जाएगा ये हमारा। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है बताइए सभी कि हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? ये क्वेश्चन आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे, ओके? इस क्वेश्चन को भी आपको अपनी नोटबुक में लिखना है, क्वेश्चन नंबर सिक्स को भी। तो क्या है क्वेश्चन नंबर सिक्स, हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है बताइए? तो हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है हमारी? उत्तर क्या होगा हमारा? हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है हमारी? देवनागरी। ओके, तो आंसर नंबर सिक्स भी आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। ओके, जो मैंने लिखा है इसे भी आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है हमारी? तो क्या लिखेंगे? पूरा इसका आंसर लिखेंगे, हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। ओके, तो समझ आ गया आप सभी को। अपनी कॉपी में सुंदर सुंदर नीट एंड क्लीन राइटिंग में वर्क करेंगे। ओके, और हिंदी ग्रामर की जो कॉपी है इसको क्या करेंगे आप? अलग बनाएंगे, हिंदी रीडर वाली कॉपी में नहीं बनाएंगे। ठीक है, हिंदी रीडर की कॉपी अलग होगी और हिंदी ग्रामर की कॉपी अलग होगी। एक व्याकरण की कॉपी बनाएंगे जिसमें आगे से दो पेज आप छोड़ेंगे, उसके बाद से आप ये वाला वर्क करेंगे। ओके, और मैंने इससे पहले वाली वीडियो में भी आपको इसके का सारा चैप्टर समझा चुकी हूँ और बुक वर्क फिल करा चुकी हूँ। तो जिन बच्चों ने ना किया हो वो इससे पहले वाली वीडियो देखें और चैप्टर को समझें और याद करें। ठीक है, और सभी बच्चों को ये याद भी करना है अच्छे से। Okay, thank you.